Hello students, स्वागत है आप सुभी का RB additive class में तो आज मैं आप लोगों के लिए class 9th के math की book से एक question ले करके आए हूँ exercise 12.1 का question number first है ठीक है, here answer formula से तो इस question को हम discuss करेंगी आप बस वीडियो को अंतर तक देखिए चलिए शुरू करते हैं तो आप पर question है आप ट्रेफिक सिगनल बोर्ड इंडिकेटिंग स्कूल आहेड इज एन इक्यूलेटरल ट्रेंगल विद साइड ए ठीक है, find the area आप दा सिगनल बोर्ड यूजिंग हेरांस फर्मूला, if the perimeter is 180 cm, what will be the area आप दा सिगनल बोर्ड तो यह question में हमसे पूछा है देखो, इनका कहना यह है कि कोई एक सिगनल बोर्ड है ऐसे ट्रेंगल टाइप है, और ट्रेंगल कैसा इक्यूलेटरल, अब इक्यूलेटरल की definition क्या होती है तो देखो, इक्यूलेटरल ऐसा ट्रेंगल होता है जिसकी सारी साइडें बराबर होती है, ठीक है, और उसकी साइड को हम इसमाल ए लिट करते हैं तो चलिए फिर सुरू करते हैं आपे solution लिट इसमाल ए वीदा side of इक्यूलेटरल ट्रेंगल ठीक है लिट ए वीदा side of इक्यूलेटरल ट्रेंगल माल लेते हैं कि ए जो है इक्यूलेटरल ट्रेंगल की side है तो यहाँ पर यह भी a हो जाएगा यह भी a हो जाएगा और यह भी a हो जाएगा ठीक है perimeter दिया हुआ है, perimeter कितना दिया है 1 a t तो यहां पर perimeter का formula इस्तेमाल करके side की value को find करेंगे so we have perimeter है ना तो perimeter का formula होता है 3 into side means 3a ठीक है तो हमें perimeter दिया हुआ है कितना 180 cm 3a की value जब find करेंगे तो 3 into में है उधर जाके divide में हो जाएगा 180 divided by 3 और a की value आजाएगी 60 cm कितना आजाएगी 60 cm कि यानि हमें triangle की side पता चल गई side कितनी है 60 cm है तो यह भी 60 हो जाएगा और यह भी 60 हो जाएगा और यह भी 60 हो जाएगा फिर हम semi perimeter find कर लेंगे है ना semi perimeter अब देखिए semi perimeter का जो formula होता है वो होता है s is equal to p by 2 p कितना है 180 degree sorry 180 cm 180 को जब 2 से divide करेंगे तो मारे पास आजाएगा 90 cm यानि s कितना आजाएगा 90 cm आजाएगा तो यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर हम hierons formula लगाएंगे क्या लगाएंगे hierons formula using hierons formula तो hierons formula होता है क्या है a is equal to under root s s-a s-b s-c जहाँ पर s क्या होता है semi perimeter a, b और c जो होता है वो triangle की तीनों side होती है तो यहाँ पर तो triangle की तीनों side तो एक ही होगी मतलब जहाँ पर s है semi perimeter यानि की 90 centimeter so 90 90 minus 60 90 minus 60 90 minus 60 तो यहाँ पर आगे चलके जब subtraction करेंगे तो 90 into 30 into 30 और into 30 हो जाएगा ठीक है अब यह आप एक चीद देखो यह जो 90 है ना यह जो 90 है इसको हम write कर सकते हैं 3 into 30 है ना 3 into 30 हम 90 को write कर सकते हैं तो वो यहाँ पर हम write कर लेंगे 3 into 30 into 30 into 30 into 30 तो देखो यहाँ पर 1 30 का pair बन रहा है और यहाँ पर 1 30 का pair बन रहा है तो square root के case में क्या होता है जिसका pair बनता है उसको बाहर निकाल लेते हैं तो यहाँ से 1 30 बाहर निकल जाएगा और यहाँ से 1 30 बाहर निकल जाएगा इसका pair नहीं बन रहा है तो under root में ही रहेगा तो यह हो जाएगा 900 under root 3 cm2 करचुकि area है तो क्या हो जाएगा cm2 हो जाएगा ठीके तो यहाँ पर यह हमारा इस question का answer होगा Equilateral triangle का area कितना होगा 900 under root 3 cm2 इस question का हमारा यह answer होगा ठीके यहाँ पर area कितना आएगा 900 under root 3 cm2 अब आप इस question को write down कर लें या फिर आप screenshot ले लें वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो comment box में जरूर बताएं और like share तो करीदें साथी साथ channel को भी subscribe कर दें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए thank you class